नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ एसपी शर्मा, आप देख रहे हैं green garden channel. Green garden channel में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा रेनी सीजन में आपके रोज़ फ्लावर प्लांट में कॉमनली एक डिजीज़ जो होते हैं, एक बीमारी जो होते हैं और ऑलमोस्ट सभी की रोज़ फ्लावर प्लांट में ये बीमारी देखने को मिलता है। आप लोग एक रोज़ फ्लावर प्लांट देख रहे हैं, दामास्क रोज़ है, देशी पिंक कलर के हाई सेंटेड रोज़ है और बहुत ही बिगेस्ट साइज़ की प्लांट है। आप लोग देखिए 12 इंच की एक पॉट में लगा हुआ है ये फ्लावर प्लांट और ये फ्लावर प्लांट में कुछ बीमारी आया है। ये देखिए, ये जो बीमारी है ये है black spot. black spot एक फंगस की बीमारी है। ये देखिए, आप लोग अच्छा से आइडेंटिफाई कर लीजिएगा। इनकेस अगर आपके रोज़ फ्लावर प्लांट में भी अगर ऐसा black spot की कंडीशन आए तो मैं जो भी ट्रीटमेंट बताएंगे ये सब ट्रीटमेंट आप करेंगे तो आपकी फ्लावर प्लांट प्रोटेक्ट हो जाएगा। ये बीमारी अभी हमारे फ्लावर प्लांट को लग चुके हैं और मेरे फ्लावर प्लांट देखिए ओवरऑल बहुत ज़्यादा हेल्दी है, बहुत ही बुशी है, बहुत बड़े प्लांट है, बहुत ज़्यादा इसमें अभी बर्ड्स है, बहुत सारे फ्लावर खिला हुआ है। लेकिन ये बीमारी कैसे आते हैं सबसे पहले इसका मैं डिस्कस कर लेता हूँ। रेनी सीजन में कंटिन्यू रेनफॉल होने के कारण, कंटिन्यू बारिश होने के कारण क्या होते हैं, हमारे फ्लावर प्लांट की जो लीफ है, लीफ कंटिन्यू गीली रहते हैं, ड्राई नहीं हो पाते, सूख नहीं पाता। तो इसीलिए इसके ऊपर जैसे ही पानी ठहरा हुआ रहता है, रात में भी दिन में भी कंटिन्यू तीन दिन चार दिन पाँच दिन जब बारिश होते हैं वो कंडीशन में यहाँ पर फंगस लग जाते हैं। देखिए बहुत सारे लीफ इन्फेक्टेड हो चुके हैं। तो अभी हम क्या करेंगे, ये देखने के बाद आपको घबराना बिल्कुल भी नहीं है। हो सकते हैं आपकी फ्लावर प्लांट की परफॉर्मेंस आगे जाके थोड़ा सा कम हो जाए, लेकिन आपकी फ्लावर प्लांट सबसे पहले सेव होना ज़रूरी है। हमको सबसे पहले सेव करना है। हम जो भी फीडिंग देते हैं हमारे फ्लावर प्लांट को, फीडिंग को हम बंद नहीं करेंगे, एज it is हम फीडिंग देते रहेंगे। मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट, पीजीआर सब चीज़ कंटिन्यू देते रहेंगे। लेकिन इस टाइम फंगस के लिए एक अच्छा fungicide आपको यूज करना है। अभी मैं fungicide मेरे पूरे गार्डन में स्प्रे करने वाला था, लेकिन मुझे लगा है ये जो बीमारी है, black spot है, ये फंगस की बीमारी के बारे में आप लोगों को जानकारी दिया जाए ताकि आप आपके गार्डन को भी सुरक्षित कर सके। इन केस अगर आपकी फ्लावर प्लांट में भी ऐसा है तो आप ट्रीटमेंट दीजिए, एक अच्छा सा fungicide लीजिए। आज मैं fungicide भी बताऊंगा और स्प्रे भी करूंगा। अच्छा fungicide में आप रिडोमिल गोल्ड ले सकते हो, गोल्ड स्टैंडर्ड fungicide है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। दो ग्राम एक लीटर पानी में मिलाइएगा और आधा एम एल बेस्पा एट्टी एक लीटर पानी में मिलाए, मतलब उसी पानी में एक लीटर पानी में fungicide, उसी पानी में आपको आधा एम एल मिलाना है बेस्पा एट्टी। एक स्प्रेडर, सिलिकॉन बेस्ड स्प्रेडर, अच्छा से सेक करें और इसके बाद ये फ्लावर प्लांट के ऊपर आपको अच्छा से स्प्रे करना है, तब आपकी फ्लावर प्लांट बिल्कुल प्रोटेक्ट हो जाएगा। एक बार स्प्रे करेंगे सफिशिएंट, लेकिन एक हफ्ता बाद फिर से स्प्रे करना है। ध्यान रखिएगा, अभी बारिश के चलते आपकी फ्लावर प्लांट में ऐसा फंगस का अटैक देखने को आएगा। कुछ black spot ऐसे भी होता है कि हमारे फ्लावर प्लांट की जो लीफ है, लीफ में डॉट डॉट black spot आते हैं, गोल गोल टाइप की डॉट डॉट, बड़े बड़े डॉट में आते हैं गोल स्पॉट जो ब्लैक कलर की आता है, वो भी होता है black spot, यानी कि फंगस का अटैक। ऐसा मेरे फ्लावर प्लांट में एक दो प्लांट में मुझे लगता है और भी हुआ है, मैंने एक दिन पहले ही इसको देखा है। और ये रातों रात बढ़ जाते हैं, ध्यान रखिएगा, ये रातों रात बढ़ जाएंगे। और ये जो लीफ है देखिए, न्यू लीफ है, ओल्ड लीफ में भी थोड़ा सा है, ये देखिए, इट मीन्स पूरे प्लांट में अभी फैलने वाला है। तो इसका ट्रीटमेंट कैसे करेंगे? सबसे पहला ट्रीटमेंट, जितनी भी लीफ ख़राब है, इन्फेक्टेड देखेंगे, डेली आप उसका लीफ धीरे धीरे करके रिमूव करें, एक जिलेटिन में पैक करें और उसको ड्राई होने के लिए रखें, नहीं तो बहुत दूर ले जाके आप फेंक दीजिए, आपके गार्डन के आसपास नहीं रखेंगे, क्योंकि ये बीमारी बहुत जल्दी स्प्रेड होता है, यानी कि फैल जाते हैं, आपके गार्डन में फैल जाएंगे। और ये जो फ्लावर प्लांट है, इन्फेक्टेड फ्लावर प्लांट है, इसको आप आपके सब रोज़ फ्लावर प्लांट से दूर रखेंगे, अलग रखेंगे, और नहीं तो आपके पूरे रोज़ फ्लावर प्लांट में ये बीमारी फैल जाएगा। ध्यान रखिएगा, इस हिसाब से ही आपको ट्रीटमेंट देते रहना है। अब मैं बात करूंगा fungicide मैं क्या यूज़ करता हूँ। ये देखिए, fungicide में मैं यूज़ करता हूँ Azozole, कत्यानी कंपनी की है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। इसके अंदर ये देखिए एजोक्सीस्ट्रोबिन 18.2 परसेंट और डेफिकोनाजोल 11.4 परसेंट है, यानी कि amister top fungicide के अंदर जो मॉलिक्यूल होता है, ये दो मॉलिक्यूल और जो रेशियो है सेम कॉम्बिनेशन Azozole के अंदर है और ये कत्यानी कंपनी की है, amister top सिंजेंटा कंपनी की आते हैं। तो वो काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली होता है, हंड्रेड एम एल साढ़े चार सौ से साढ़े पाँच सौ रुपया की होता है और ये मुझे ढाई सौ एम एल छः सौ पचास रुपया में पड़ा है। तो मैं यूज़ करता हूँ और इसका जो डोज है one M L पर लीटर वाटर, एक एम एल एक लीटर पानी में मिला के आपको स्प्रे करना है, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं करना है। और इसके साथ हम मिलाएंगे बेस्पा 80, ये देखिए बेस्पा 80। चलिए अब मैं डोज बता देता हूँ। बेस्पा 80 आप अगर एक लीटर पानी में मिलाएंगे तो आधा एम एल मिलाना है, लेकिन मेरे पास जो पंप है इसमें 16 लीटर पानी आते हैं, 16 लीटर की पंप है। मैं इसमें हमेशा 15 लीटर पानी लेके ही यूज़ करता हूँ। तो 15 लीटर में हम fungicide 15 एम एल मिलाएंगे और बेस्पा 80, ये देखिए बेस्पा 80, इसको हम 5 एम एल मिलाएंगे, ओनली फॉर 5 एम एल, ध्यान रखिएगा। चलिए अब हम मिलाते हैं और आप लोगों को बताते हैं। ये देखिए मेरे पास एक सिरिंज है, ये सिरिंज की हेल्प से मैं इसमें से ले लूँगा fungicide. ये सिरिंज से हम ले लेंगे fungicide. दोस्तों ये पंप में मैंने पानी ले लिए है, अभी फुल नहीं किया है। और मैंने ये देखिए fungicide 15 एम एल है, देखिए 10 और 5, 15 एम एल, 15 एम एल हमने ले लिए हैं और इसमें हम डाल देंगे। ये देखिए हमने 15 एम एल डाल दिए हैं। इसके बाद देखिए ये जो सिरिंज है, सिरिंज में fungicide मिला हुआ है। अब हमने देखिए एक लीटर पानी लिए हैं और ये सिरिंज को हम अच्छा से वॉश कर लेंगे और इसमें फिर से पानी भर लेंगे सिरिंज में। मैं हमेशा आप लोगों को बताया है बेस्पा 80 fungicide या इंसेक्टिसाइड के साथ डायरेक्ट आपको मिलाना नहीं है। ये हमारा सिरिंज देखिए वॉश हो चुके हैं, एक दो बार और वॉश कर लेते हैं। ये देखिए हमारे सिरिंज जो है बिल्कुल वॉश हो चुके हैं। अब ये जो पानी है ये पानी हम डाल देंगे जहाँ पर हमने fungicide डाले हैं। ये देखिए ये हमने डाल दिए हैं। इसके बाद सेम सिरिंज से हमको लेना है बेस्पा 80। ये देखिए बेस्पा 80 इसी सिरिंज से अब हम ले लेंगे। 5 एम एल लेना है ओनली।
ये देखिए फाइव एम एल हमने ले लिए है बेस्पा एट्टी, पाँच एम एल, पंद्रह लीटर में आपको पाँच एम एल मिलाना है, इससे ज़्यादा नहीं मिलाएंगे, ध्यान रखिएगा। ये फाइव एम एल है और इसमें हम डाल देंगे। ये देखिए हमने डाल दिए हैं। इसके बाद हल्का सा हम पानी ले लेंगे इसमें। ये देखिए पानी है, क्योंकि ये सिरिंज को फिर से वॉश करके ही रखेंगे और ये पानी फिर से इसमें डाल देंगे। ये हमारा सिरिंज वॉश हो चुके हैं। अब इसमें और भी ऊपर से हम पानी मिला देंगे। ये देखिए पंद्रह लीटर ऑलमोस्ट हो चुके हैं हमारे इसमें वाटर। ये देखिए टैंकी, ये जो पंप है, पंप ऑलमोस्ट भर चुके हैं, यानी कि पंद्रह लीटर हो चुके हैं। अब इसके ढक्कन हम बंद करेंगे और बहुत अच्छा से मिक्स कर लेंगे। अब इसके जो ढक्कन है, ढक्कन को बंद कर लेते हैं और बहुत ही अच्छा से ऐसा करके सेक कर लेंगे। इसके बाद हम यूज करेंगे। हमने बहुत अच्छा से सेक कर लिए है और इसके बाद हमको यूज करना है। इसमें देखिए बटन दिया हुआ है, इसको हम अगर प्रेस करेंगे ये ऑन हो जाते हैं, साउंड आने लगा है। और स्प्रे करते समय ध्यान रखिएगा, आपको बहुत ही अच्छा से स्प्रे करना है। लेकिन स्प्रे करने से पहले मैं एक बात और कहना चाहूँगा, ये जो फ्लावर है, ये फ्लावर को हम तोड़ लेंगे। जितनी भी फ्लावर है पूरे फ्लावर तोड़ लेंगे, नहीं तो ये फ्लावर ख़राब हो जाएगा। पूरे फ्लावर हमने तोड़ लिए हैं और इसके बाद हम अच्छा से स्प्रे करेंगे। स्प्रे करते समय आपको ध्यान रखना है, लीफ के नीचे ऊपर स्टेम में सभी जगह पर आपको स्प्रे करना है बहुत ही अच्छा से। और ये जो पंद्रह लीटर है, पंद्रह लीटर मैं एक ही प्लांट में स्प्रे नहीं करूँगा, मेरे पूरे गार्डन में हम स्प्रे करेंगे। ये देखिए कितनी अच्छा से स्प्रे हो चुके हैं, ये आप लोग देख पा रहे हैं। ऐसे ही करके आपको स्प्रे कर देना है और थोड़ा सा घुमा घुमा के स्प्रे करेंगे ताकि कहीं भी बिल्कुल भी ना छूट पाए। सभी जगह पर अच्छा से स्प्रे होना चाहिए। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया है और अगर पसंद आते हैं तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब जरूर कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thanks for watching.